Tenants का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Tenants जो है वो टेनेंट का प्लूरल होता है, यानी कि एक से ज़्यादा टेनेंट को हम Tenants कहते हैं। और टेनेंट का अर्थ होता है किराएदार, पट्टेदार, आसामी, ठेकेदार या जोतदार। तो एक से ज़्यादा जो किराएदार होते हैं, पट्टेदार, आसामी, ठेकेदार या जोतदार होते हैं, तो उनको हम Tenants कहते हैं। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि किराएदारों के पास कार्यकाल की सुरक्षा है, तो आप कहेंगे the tenants have security of tenure. The tenants have security of tenure. या अगर आप ये कहना चाहें कि उसके साथ दो किराएदार रहते थे, तो आप कहेंगे he had two tenants living with him. He had two tenants living with him. या अगर आप ये कहना चाहें कि नए किराएदारों के लिए फ्लैट का नवीनीकरण किया जाएगा, तो आप कहेंगे the flat will be refurbished for the new tenants. The flat will be refurbished for the new tenants.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।